ये जो रेसिपी आप देख रहे हैं, बच्चे हो या बूढ़े सभी को पसंद आएगी। भर भर के कटोरा खाएंगे तो भी आपका मन नहीं भरेगा और साथ ही साथ आपका एनर्जी भी बढ़ाएगा, क्योंकि जो चीज़ मैंने इसमें डाला है वो चीज़ आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और ये साथ ही साथ आपके पेट को बहुत ज़्यादा ठंडा ही रखता है और गर्मी भी चुटकियों में भगा देता है। और ये इतना ज़्यादा टेस्टी यमी लगता है ये रेसिपी आप पूरे गर्मियों में खाना पसंद करेंगे। तो आज की जो रेसिपी है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, जो कि आपको बनाने में भी मज़ा आएगा।
Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं हेमा और hema ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज का रेसिपी जो मैं शेयर करने वाली हूं आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। पसंद आएगी तो लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ फैमिली के साथ शेयर करिएगा और चैनल पे आप पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का रेसिपी।
तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक बर्तन लेना होगा और जो नूडल हम चटपटा बनाते हैं आज उसी नूडल से हम ये रेसिपी तैयार करेंगे, जो कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो उसमें हम डालेंगे दो टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल। आपको रिफाइंड ऑयल ही इस्तेमाल करना है और बाकी ऑयल नहीं लेना है, जैसे मस्टर्ड वगैरह ऑयल होता है वो नहीं लेना है, रिफाइंड ऑयल ले सकते हैं। और उसमें डालेंगे हम दो गिलास पानी। तो एक गिलास मैंने पानी डाल दिया है, दूसरा गिलास भी पानी डाल देते हैं। आपको पानी इतना डालना है जितने में आपका नूडल अच्छे से पक जाए। और इसमें डालेंगे फूड कलर, जो कि आपको अगर पसंद है तो डाल सकते हैं, वरना स्किप कर सकते हैं। तो मैंने इसमें अच्छा कलर आने के लिए थोड़ा सा ग्रीन कलर ऐड किया है, जो कि बहुत ही ज़्यादा ये कलरफुल हो जाएगा, तो बहुत ज़्यादा सुंदर भी दिखेगा हमारा ये रेसिपी। उसके बाद से हम मिक्स कर ले रहे हैं कलर को और हम इसे ढक देंगे मिक्स करने के बाद, जब तक कि हमारा ये नूडल अच्छे से पक नहीं जाता। तो इसे मैं ढक देती हूँ, जब तक ये पक नहीं जाए तब तक हम इसे इसी तरीके से छोड़ देंगे हाई टू मीडियम फ्लेम पे। अब दस मिनट हो चुके हैं, हमारा नूडल अच्छे से पक चुका है। मैंने ढक्कन हटा दिया है, आप देख सकते हैं, और बहुत ही अच्छा कलर आया है हमारे नूडल का। उसके बाद हम सभी नूडल को स्टीनर में डाल करके हम छान लेते हैं, उसका पानी हम अलग कर लेते हैं। पानी को हमें नहीं इस्तेमाल करना है, बस हमें नूडल चाहिए। और ये देख सकते हैं मैंने ऑयल किस लिए डाला था, ये बर्तन में बिल्कुल भी नहीं लगा है, क्योंकि जब हम नूडल इसको पकाते हैं तो ये थोड़ा बहुत ये पेन में लग जाता है। तो ये टिप्स आप ज़रूर फॉलो करिएगा जब भी आप नूडल को कुक कर रहे हैं, या तो मीठा रेसिपी बनाने के लिए या तो चटपटा रेसिपी बनाने के लिए। तो इसमें आप ऑयल ज़रूर डालें, दो टेबल स्पून, बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट आता है, पेन में नहीं चिपकता है। तो चलिए हम उसी पेन को मैंने ले लिया है। दूध मैं पहले से ही उबाल करके रखी थी, जिसे कि मैं अभी मैं उसी पेन में मैं ले ली हूँ। उसके बाद से आधा कप पानी लेंगे और ये आप देख सकते हैं कस्टर्ड पाउडर मैंने लिया है वेनिला फ्लेवर का, जो कि इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। इसमें आप ज़रूर से डालें इस रेसिपी में।
और ये टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो मैंने इसमें दो टेबल कस्टर्ड पाउडर, जो कि ये पैकेट ही दो टेबल स्पून का है, जो कि मैंने दो टेबल स्पून मैंने इसमें डाल दिया है कस्टर्ड पाउडर। उसके बाद से आपको इसमें मिक्स करना है। और कस्टर्ड पाउडर को लेकर के ही एक और टिप आपको बता रही हूँ जो कि बहुत ही यूजफुल है, आपको बहुत ज़्यादा काम आएगा। जब भी आप कोई भी रेसिपी कस्टर्ड पाउडर से आप बना रहे हैं तो आपको ध्यान रहे इस बात का, गर्म पानी न लें और ना ही गर्म दूध लें। आपको इसमें जब भी कस्टर्ड पाउडर घोलना है तो आप नॉर्मल पानी ले सकते हैं और नॉर्मल दूध ले सकते हैं। और कस्टर्ड का जो मैंने घोल तैयार किया था अब इसमें हम डाल दिए हैं सारे दूध में, जो कि इसे अब कंटिन्यू हमें इसे बराबर चलाते रहना है और हाई टू मीडियम रखना है। फ्लेम बिल्कुल भी फास्ट ना रखें क्योंकि बहुत ही तेज़ी से ये गाढ़ा हो जाता है कस्टर्ड डालने के बाद। तो ये देखिए धीरे धीरे हमारा ये कलर भी चेंज हो रहा है दूध का और बहुत ही ज़्यादा ये गाढ़ा भी हो गया है, बहुत ही क्रीमी टेक्सचर ये धीरे धीरे हो रहा है। तो इसे हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे। कस्टर्ड पाउडर का घोल डालने के बाद आप इसे पाँच से छः मिनट ही इसके पकाना होता है क्योंकि बहुत ही जल्दी से ये पक जाता है। इसमें हम डालेंगे साबुत चीनी। अगर आपके पास चीनी का पाउडर है तो उसे भी आप डाल सकते हैं, वो भी अच्छा रहेगा। तो इसे हम चीनी को भी मिक्स कर लेते हैं कस्टर्ड में। उसके बाद हम चीनी को डालने के बाद चार मिनट इसे पकाएंगे कस्टर्ड के साथ, जो कि अच्छे से ये पक जाए और इसका फ्लेवर भी अच्छा आएगा जब अच्छे से ये पक जाएगा। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये पक चुका है और इसमें बबल्स भी आने लगे हैं। इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी ही होना चाहिए। अब मैं गैस को बंद कर देती हूँ, नहीं तो इससे ज़्यादा गाढ़ा करेंगे तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा, अच्छा नहीं लगेगा। अब मैं गैस से बाहर ला दी हूँ और इसे मैं ठंडा होने दूँगी आधा घंटे। तब तक मैं आपको नूडल दिखा देती हूँ। इधर आप देख सकते हैं नूडल को मैंने बारीकी चॉपेट कर लिया है चाकू की मदद से। तो आप इसे बहुत ही छोटा छोटा कर लें, उसके बाद ही इसमें ऐड करें क्योंकि ज़्यादा बड़ा रहेगा तो अच्छा नहीं लगेगा। तो मैंने बहुत ही छोटा किया है, आप देख सकते हैं चाकू से ईजिली हो जाता है। उसके बाद मैं इधर आधा घंटा पहले मैंने सब्जा को भिगो दिए थे दो टेबल स्पून और अच्छे से वो फूल गया है और बहुत ही ये फ़ायदेमंद होता है। आप इसे ऐसे ही सुबह के टाइम अगर भिगो करके इसका सेवन करेंगे तो बहुत ज़्यादा एनर्जी इससे मिलती है, पेट को ठंडा ही रखता है क्योंकि गर्मी के लिए बहुत ज़्यादा ये अच्छा होता है, फ़ायदेमंद होता है। तो इसको मैं स्टीरर में अच्छे से छान ली हूँ। उसके बाद से हम इसमें ऐड करेंगे। तो अच्छे से इसमें स्टीनर से छान लें तभी आप इसमें ऐड करें, बिल्कुल भी पानी ना रहे, नहीं तो अच्छा नहीं लगेगा। उसके बाद से हम इसमें मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद बहुत ही अच्छा सा ये लुक इसका दिखेगा, आप देख सकते हैं ये इसका लुक कितना अच्छा दिख रहा है और बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी यमी हमारा ये रेसिपी बन करके तैयार हो गया। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना क्रीमी है और मिक्स करने के बाद इसका कलर बहुत सुंदर दिख रहा है, ग्रीन कलर और येलो कलर में इसका कॉम्बिनेशन हो गया है। अब आपकी चॉइस है, अगर इसके ऊपर आप गार्निशिंग करना चाहते हैं कोई भी ड्राई फ्रूट से तो कर सकते हैं, अगर नहीं भी करना चाहते हैं तो स्किप कर सकते हैं। वैसे भी हमारा ये रेसिपी बहुत ज़्यादा टेस्टी और यमी बना है। मैं थोड़ा सा बादाम से और गुलाब की पत्ती से गार्निशिंग कर दी हूँ। उसके बाद मैं थोड़ा सा रोज़ सिरप ली हूँ और इस तरीके से मैं इससे भी गार्निशिंग कर देती हूँ, जो कि हमारा ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखने लगे और ये बहुत ज़्यादा ये टेस्टी यमी हमारा ये रेसिपी बन करके तैयार हो गया है। अब मैं इसे सर्व करने वाली हूँ अपने फैमिली के साथ। सर्व करने से पहले आप इसे फ्रिज में रख दें, उसके बाद से अपने फैमिली में सर्व करें, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगेगा अगर ठंडा ठंडा इसे सर्व करेंगे तो। तो मैं इसे ठंडा पहले से ही करके रखा था, उसके बाद से मैं इसके ऊपर गार्निशिंग की हूँ इन सब चीज़ों से। उसके बाद मैं अपने फैमिली में सर्व करने जा रही हूँ, जो कि आप देख सकते हैं। और इसका टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा क्रीमी है, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी को, बहुत ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। और इसे बनाना भी बहुत ही इजी है, जो कि आप इजीली घर पे बना सकते हैं, ज़्यादा कुछ लगता भी नहीं है। और ये बहुत ही हेल्दी फूड है, जो कि आप इसे सेवन करेंगे हर रोज़ तो बहुत ही अच्छा लगेगा। क्योंकि अक्सर हम बच्चों को दूध देते हैं तो वो दूध पीना नहीं पसंद करते हैं। आप दूध से अलग अलग चीज़ें इस तरीके से बना करके अपने बच्चों के साथ शेयर कर सकते हैं, उन्हें भी बहुत ही अच्छा लगेगा। अलग अलग हर रोज़ ऐसे ही रेसिपी आप उन्हें देंगे तो I hope कि ये रेसिपी आपको अच्छा लगा हो। अगर ऐसे ही आपको रेसिपी हर रोज़ आपको देखना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि हर रोज़ की रेसिपी आपको ईजिली मिल जाए। ऐसे ही बहुत सारी मैं रेसिपी शेयर की हूँ, जिसे आप देखना चाहते हैं तो आप उसे देख सकते हैं, हमारे चैनल पे इजीली मिल जाएगा। और टिप्स से भी आप संबंधित वीडियो हमारे चैनल पे देख सकते हैं। मैंने बहुत सारी यूजफुल टिप्स आप लोगों के साथ शेयर किया है, जिसे आप इजीली उसे भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं यहीं पे अपने वीडियो को एंड करती हूँ। फिर से मिलूँगी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.